दोस्तों, जो द्रेघल का बीज है वो लगभग तैयार हो चुका है। पत्तियाँ भी अब इसकी सूखनी शुरू हो गई है और कुछ अभी हरी है, जो बेलें मोटी है तो निकाल देते हैं हम इनको और उसके बाद अवेलेबल हो जाएगा जिस किसी ने भी लेना हो। तो पहले तो आप बीज देख लें किस तरीके से, और बेलें जो सूख रही है उसका भी आप एक नज़ारा ले लें। ये देखिए जो बेलें हैं वो सूख रही है। सूखने के बाद जो है ये नीचे गिर जाएगा और आपको पता नहीं लगेगा। नीचे जो बेलें हैं वो भी सूख गई है अधिकतर, लेकिन जो काफ़ी मोटी बेलें हैं वो इस तरीके से है। उभार देख लें इसमें, जो अगर आपको कभी मिलती है ये बेल तो क्या इसकी पहचान है, यहाँ पर कांटे होंगे आपको ये। और दूसरी जो पत्ते हैं वो पांच होंगे लगे हुए इस तरीके से। जो बेल मोटी है वो अभी हरी है, जो दूसरी अभी पतली है जैसे एक साल की हुई थी वो अभी सूख गई है। बीज जितना बड़ा होगा उतना जो है जल्दी जो नीचे सब्जी है द्रेघल की वो उतनी ही जल्दी तैयार होगी। जैसे एक किलो के करीब या आधा किलो के करीब एक साल में तैयार हो जाएगी। तो अब हम बाद में इसको निकालेंगे भी। जो बीज है वो तैयार होने के बाद उसके जो बीच बीच में आपको इसमें उभार लगेगा तो इसको निकालते हैं। कुछ बीज जो इस तरफ यहाँ तक थे वो मैंने निकाल दिए हैं, क्योंकि नीचे जो है कुछ और काम हो जाएगा, क्योंकि जो द्रेघल है वो थोड़ा नीचे होगा, छः इंच से नीचे, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। कोई और चीज़ हमने जैसे मेथी वगैरह या धनिया वगैरह लगाना हो तो हम हम इसको निकाल देंगे, क्योंकि बीज जो है पक चुका है।
जो बेल है दोस्तों, आप देख लो, कुछ बेलें जो है काफ़ी मोटाई में है और इस बार हम इसको निकाल भी देंगे। पहचान आपने देख ली, जब जैसे आप इसको तोड़ने की कोशिश करेंगे तो ये देखिए, रस्से की तरह होता है इसका रेशा और चिपचिपा जैसा, ये देखिए, चिपचिपा जैसा होगा है और टूटने में मुश्किल होती है, घास भी बाँध सकते हैं वैसे तो इससे। और ये पाँच पत्ते जो है इसकी पहचान है, हाथ की पाँच उंगलियाँ और ये पत्ते। तो ये मैंने अलग कर दी है इस तरीके से। बीज दोस्तों इस तरीके से होगा आपका, इसमें आपको उभार दिखाई देंगे। जितना बड़ा बीज होगा उतना जो है एक साल में जो है आधा किलो से लेके एक किलो तक अगर अगली बार रहने देंगे तो उसका साइज़ उसी तरीके से बढ़ता जाएगा। डिपेंड करता है आपकी मिट्टी भी कैसी है। और अभी तो मैंने इतना ही बीज निकाला है, अभी थोड़ा टाइम लगेगा मुझे निकालने में, हो सकता है एक या दो घंटे और लग जाएँगे तो इनको इकट्ठा करने में थोड़ा सा मेहनत का कार्य तो है, लेकिन अगर आपको बीज चाहिए तो आप जो है कहीं भी इंडिया में कहीं भी हो आपको जो है बीज मिल जाएगा। ये वेजिटेबल ऐसी है, इसमें आपको किसी भी प्रकार का छिड़काव नहीं करना पड़ेगा। जो बेलें हैं वो अपने आप जो है सपोर्ट ढूंढ लेती है अगर उसके नज़दीक जैसे हो, और अपने आप जो है क्लाइंबिंग करती है। रख रखाव की कोई ज़रूरत नहीं, गोबर या मैल कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जंगलों में प्रायतः है पाई जाती थी पहले भी और अब भी पाई जाती है, लेकिन इसका अत्यधिक खनन की वजह से तो अब समाप्ति के कगार पर है। कुछ जंगलों में होगी लेकिन वो बहुत कम ही रहे होंगे। तो भारत के किसी भी कोने में होंगे तो आपको बीज द्रेघल का मिल जाएगा। एक उद्देश्य ये है कि आप रासायनिक चीज़ों से थोड़ा दूर रहें, क्योंकि 80 प्रतिशत तक हमारा शरीर जो है झेल पाता है, लेकिन 20 प्रतिशत अगर ऊपर नीचे हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बात ये ऐसी है कि उन चीज़ों को अपनाना जिनमें रसायनों का प्रयोग कम से कम हो, क्योंकि अगर आप स्वस्थ रहेंगे तो वही आपका पैसा होगा, वही आपका जो है सब कुछ होगा। जिस दिन आप बीमार हो गए या कोई बीमारी लग गई, आजकल बीमारियाँ भी काफ़ी भयंकर हो चुकी है। कैंसर एक ऐसी बीमारी है जो कीटनाशकों के अत्यधिक प्रयोग से होता है। कीटनाशक का प्रयोग जो है जब हम फसलों के ऊपर करते हैं, फसलों के बाद जो है वो हमारे अंदर चला जाता है। जब हम उसका उपभोग करते हैं, लेकिन उसके बाद वो हमारे अंदर ही जमा होता जाता है। एक कंडीशन ऐसी आती है कि हमारा शरीर जवाब देना शुरू कर देता है, बीमारियाँ घेर लेती है, बीपी, शुगर, लकवा और कैंसर जैसी ये भयानक बीमारियाँ हो जाती है। तो आप कमेंट करके जो है, अगर आपको बीज चाहिए तो आपको मिल जाएगा, तो कमेंट ज़रूर करें और आपको पंद्रह सीड द्रेघल के सौ रुपये में मिल जाएंगे। अगर आपको पार्सल से चाहिए तो आपको पार्सल का जो व्यय है वो भी अतिरिक्त देना पड़ेगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें और इन चीज़ों को देखिए, बात ऐसी है कि जो मनोरंजन वाली चीज़ तो है नहीं कि अगर आप मनोरंजन के पर्पज़ से देख रहे हैं तो उसको स्किप कर दीजिए और चैनल को भी छोड़ दीजिए। अगर मनोरंजन के पर्पज़ से देख रहे हैं तो आप वीडियो को छोड़ दें, लेकिन बात है कि इन चीज़ों को कोई शेयर नहीं करता। इन चीज़ों को खाएं आप, आपके स्वास्थ्य के प्रति जो है ये चीज़ें ठीक है। तो आपसे गुजारिश है कि इन चीज़ों को शेयर करें और हम आगे वाली पीढ़ी को कुछ ना कुछ दें, नहीं तो हमें बाहर से ही मंगाना पड़ता है। किसी चीज़ के ऊपर हमें निर्भर ना होना पड़े। कोरोना जैसी जो बीमारी है उस समय में भी ये जो सब्जियां हैं ज़मीन के नीचे होती है, जब मर्जी चाहे आप निकाल लो, छः महीने तक आप इसका उपभोग कर सकते हैं, खा सकते हैं किसी भी प्रकार का व्यंजन। तो व्यंजन की विधि बिल्कुल आसान है। अगर फिर भी आपको जैसे समय लगेगा, अभी मैं निकालूंगा तो उसके बाद एक दो डिश जो है मैं ज़रूर वीडियो जो है अपलोड करूंगा चैनल में। तो अपना सहयोग यूं ही देते रहें और चैनल में बने रहें।